ब्रेड पकौड़ा अक्सर सबको बहुत ज़्यादा पसंद आता है। क्या कभी आपने इस तरह ब्रेड पकौड़ा बनाकर खाया है? आज हम बनाएँगे प्याज का ब्रेड पकौड़ा, जो कि बनाने में बहुत ज़्यादा सिंपल है और खाने में उतना ही ज़्यादा स्वादिष्ट। तो चलिए इस ब्रेड पकौड़ा को बनाना हम शुरू करते हैं। ब्रेड पकौड़ा बनाने के लिए हमको ये कुछ सामान देख लेना है यहाँ पर कि क्या क्या चाहिए। तो यहाँ पर हमने लिया है ब्रेड और इस तरह बारीक कटा हुआ प्याज ले लेना है। यहाँ पर हमने दो बड़े साइज़ का प्याज लिया हुआ है और चावल का आटा लेना है थोड़ा सा और थोड़ा सा ले लेना है बेसन। और यहाँ पर हमने लिया है बारीक कटा हुआ टमाटर और हरी मिर्च लिया हुआ है। तो सबसे पहले हम ब्रेड को कट कर लेते हैं। तो ऐसे बीच में से कट कर लेंगे, जिस तरह ब्रेड पकौड़ा के लिए हम लोग कट करते हैं सिंपल। तो ये देखिए हमने ब्रेड को कट कर लिया है। तो यहाँ पर हम अपना बेसन का घोल तैयार कर लेते हैं। तो सबसे पहले हम बाउल में डाल देंगे बारीक कटा हुआ प्याज, बारीक कटा हुआ टमाटर और यहाँ पर हमने लिया है कुटा हुआ अदरक और लहसुन और इसमें हम डाल देंगे हरी मिर्च। अब इसमें जाएगा दो चम्मच चावल का आटा ताकि हमारा ब्रेड पकौड़ा जो है कुरकुरा बने और दो तीन चम्मच हम डाल देंगे बेसन। तो कम से कम तीन चम्मच भर के हमने इसमें बेसन डाला हुआ है। तो चावल के आटा से ज़्यादा बेसन ही लीजिएगा। स्वाद अनुसार नमक डाल देना है, आधा चम्मच हल्दी डाल देंगे, आधा चम्मच जीरा पाउडर और आधा चम्मच थोड़ा सा कम डाल देंगे काली मिर्च का पाउडर। और यहाँ पर हमने डाला हुआ है कश्मीरी रेड चिली पाउडर, क्योंकि तीखा के लिए हमने हरी मिर्च डाल दिया है काम भर, इसीलिए। और थोड़ा सा डाल देना है आपको आमचूर पाउडर, थोड़ा सा स्वादिष्ट बनाने के लिए। अब हम सारे मसाले को ना ऐसे ही मिक्स कर लेंगे, सूखे ही। मिक्स करने के बाद इसमें हम डाल देंगे थोड़ा सा पानी और इसको हम घोल कर तैयार कर लेंगे। तो इसे ज़्यादा पतला नहीं करना है, इसको ठीक ही रखना है। तो थोड़ा थोड़ा ही पानी डालकर इसे मिलाइएगा ताकि इसमें कोई लम्स ना रह जाए। तो थोड़ा सा और पानी डाल देते हैं और इसे अच्छी तरह मिला लेते हैं। तो यहाँ पर देखिए हमारा घोल जो है वो तैयार हो गया है। बेसन का थिकनेस इतना ही रखना है, ज़्यादा पतला नहीं करना है इससे। तो अब हम ब्रेड का स्लाइस लेंगे और उसके ऊपर हम इस प्याज वाले घोल को ऊपर ऐसे लगा देंगे। इसमें प्याज भी रहना चाहिए, नहीं कि सिर्फ बेसन ही लगा दिए। तो पलट कर दोनों तरफ ऐसे हम कर लेंगे। जब आप ब्रेड को ऐसे दोनों तरफ से प्याज का घोल लगा देना, तो उसके बाद इसे गर्मा गर्म तेल में डाल दीजिएगा। अगर आप छोड़ेंगे तो ज़्यादा फूल जाएगा, या फिर आप इसे ब्रेड में ऐसे डिप करके भी ऐसे आप कर सकते हैं। आपको जैसे पसंद हो वैसे आप कर सकते हैं। चलिए अब हम इसे गर्मा गर्म तेल में फ्राई कर लेते हैं। तो यहाँ पर देखिए हमने ब्रेड पकौड़े को डाल दिया है और इसका कलर जो है ना थोड़ा सा सुनहरा हो गया था, तो इसे हम पलट लेते हैं। ये ब्रेड पकौड़ा बनाने में ना बहुत ही कम समय लगता है और ज़्यादा तामझाम भी नहीं रहता है, ना आलू उबालने का टेंशन ना पनीर का टेंशन। बस प्याज काटिए, बेसन डालिए और इस ब्रेड पकौड़ा को बना डालिए और स्वाद में तो बहुत ही ज़्यादा अच्छा आता है। तो हमारा ये ना ब्रेड पकौड़ा हो गया था, तो इसे हम बाहर निकाल लेते हैं। अब आप इसे गर्मा गर्म हरी चटनी के साथ इंजॉय करिए। मैं आपको तोड़कर भी दिखा देती हूँ, बहुत ही ज़्यादा कुरकुरा बना था। तो आप इसमें चावल का आटा ज़रूर डालिएगा ताकि आपका ब्रेड पकौड़ा जो है ना वो कुरकुरा बने। तो ये ठंडा होने के बाद कुछ इस तरह हो जाता है। तो आप इसे गर्मा गर्म ही चटनी के साथ इंजॉय करें।
तो उम्मीद करते हैं कि आपको हमारी आज की रेसिपी पसंद आई हो। अगर पसंद आई हो तो एक बार घर पर बनाइए और अपनी फैमिली को खिलाइए, सब खुश हो जाएंगे आपका ब्रेड पकौड़ा खाकर। तो देखा आपने कितना आसान है इस ब्रेड पकौड़ा को बनाना। तो चलिए फिर मिलते हैं नेक्स्ट रेसिपी में, तब तक ले आप अपना ख्याल रखिए। बाय।